Hello friends, welcome back to Anju Dang Janweja's kitchen. आज मेरे किचन में बनने वाली है barnyard Millet खिचड़ी। खिचड़ी तो आपने बहुत बार खाई होगी, पर आज हम कुछ अलग तरीके से इसे बनाने वाले हैं। और आज की इस recipe में हम चावल को रिप्लेस करने वाले हैं मिलेट के साथ, which is a very healthy option. तो शुरू करते हैं आज की recipe. इसे बनाने के लिए मैंने लिए हैं ये barnyard millet. Friends, barnyard millet की खास बात यह है कि ये जल्दी से बन जाते हैं, इसे ओवरनाइट सोक करके नहीं रखना पड़ता, क्योंकि जो दूसरे Millets होते हैं, कोदो मिलेट या फोक्सटेल मिलेट, उन्हें हमें रात भर सोक करके रखना पड़ता है पानी में। तो ये इसे सोक करने की कोई ज़रूरत नहीं है। तो मैं यहाँ पर आपको recipe बताती हूँ इसे कैसे बनाना है। तो यहाँ पर मैंने वन थर्ड कप Millets लिए हैं, barnyard Millets, देख सकते हैं आप बारीक से दाने हैं ये। और इसे हमें वॉश करके सिर्फ आधा घंटा भी सोक कर लेंगे ना तो ये बहुत अच्छे से बन जाते हैं। और अगर आपके पास आधा घंटा भी नहीं है, आप जल्दी इसे बनाना चाहते हैं, तो इसे बस थोड़ा सा भून कर और फिर पानी में इसे बॉईल कर ले या फिर प्रेशर कुक करके भी जल्दी से इजीली ये बन जाते हैं। तो सबसे पहले आप ये स्टेप फॉलो करें कि इसे पानी से अच्छे से वॉश कर लें। तो जो Millets है इसके दाने बहुत बारीक होते हैं, तो जब आप इसे पानी से वॉश करें और जब इसे रिंस करें तो नीचे आप कोई छलनी रख सकते हैं ताकि ये जो बारीक दाने हैं ये पानी के साथ ना बहें। तो इस प्रोसेस को आपको लगभग तीन बार करना है, तीन बार अच्छे से वॉश कर लेना है। उसके बाद हम इसमें एक गिलास पानी ऐड करेंगे और इसे लगभग आधे घंटे के लिए सोक करके रख देंगे। इससे क्या है, जो Millets बहुत ही सॉफ्ट बनते हैं और इजीली कुक भी हो जाते हैं। तो इसका जो तड़का बनाएंगे हम खिचड़ी का, उसके लिए मैंने कुछ वेजेस लिए हैं। तो इसमें मैंने लिए हैं एक बारीक कटा टमाटर, एक बारीक कटी शिमला मिर्च, थोड़े से हरे मटर और एक बारीक कटा प्याज। तो इसके अलावा भी अगर आपके पास कोई वेजेस अवेलेबल हैं, गाजर, तो वो भी आप इसमें ऐड कर सकते हो आपकी चॉइस की। और साथ में मैंने वन थर्ड कप ही मूंग दाल ली है और मूंग दाल को भी हमें इसी तरह से दस पंद्रह मिनट के लिए सोक करके रख देना है। आप चाहें तो Millets और दाल को इकट्ठे भी सोक करके रख सकते हैं। तड़का बनाने के लिए प्रेशर कुकर में हमें ऐड करना है दो चम्मच देसी घी। आप चाहें तो थोड़ा सा ज़्यादा भी क्वांटिटी इसमें यूज़ कर सकते हैं घी की। मैं इसे दो चम्मच देसी घी में ही बनाती हूँ। तो घी जब हल्का सा गर्म हो जाए ना तो इसमें आधा चम्मच हमें डालना है जीरा। जीरे को हमें थोड़ा सा तड़क लेना है, जब ये हल्का ब्राउन हो जाए उसके बाद हमें इसमें ऐड करनी है वेजिस जो हमने चॉप करके रखी है। तो सारी वेजिस हमें एक साथ इसमें ऐड कर देनी है और इसे अच्छे से भून लेना है। लगभग एक दो मिनट के लिए आप इसे सोटे कर लेंगे ना लो फ्लेम पे, तो ये अच्छे से भुन जाती हैं। और फ्रेंड्स, आपको ये recipe अच्छी लग रही है then please like, share and subscribe to my YouTube channel Anju Dang Janweja's kitchen. तो ये देखिए, लो फ्लेम पर मैंने ये जो सब्जियां हैं सोटे कर ली हैं। इसके बाद हमें इसमें ऐड करने हैं मसाले। तो मसालों में इसमें ऐड करेंगे आधा चम्मच पिंक सॉल्ट, सेंधा नमक, आधा चम्मच हल्दी पाउडर, आधे चम्मच से थोड़ी सी कम काली मिर्च पाउडर और थोड़ी सी इसमें ऐड कर देंगे हम लाल मिर्च पाउडर। और साथ में इसमें ऐड कर देंगे हम सूखा धनिया पाउडर, जिससे फ्लेवर बहुत ही अच्छा आता है। मैं सारी सब्जियों में कुछ भी कुक करती हूँ तो ये धनिया पाउडर जो है ज़रूर इसमें ऐड करती हूँ।
तो मसालों को अच्छे से मिक्स कर लेना है और जब ये अच्छे से भुन जाए ना, इसमें हमें ऐड करने हैं Millets जो हमने सोक करके रखे थे, हाफ एन आवर हो चुका है। अब इसे हमें प्रेशर कुकर में ऐड कर देना है और Millets डालने के बाद ना इसे हल्का सा हमें भून लेना है। लगभग एक मिनट तक आप इसे प्रेशर कुकर में चलाते हुए अच्छे से भून लें, जिससे कि अच्छे से भुन जाएंगे ना तो बहुत अच्छा फ्लेवर देते हैं। तो ये देखिए इस तरह से आप इसे एक मिनट के लिए अच्छे से भून लें और उसके बाद इसे भूनने के बाद इसमें हम ऐड करनी है सोक कर ये जो हमारी मूंग की दाल है, पीली दाल जिसे हम कहते हैं, वो भी हमें इसके अंदर ऐड कर देनी है। और पीली दाल ऐड करने के बाद, मूंग की दाल को ऐड करने के बाद इसे भी हल्का सा चलाते हुए हमें भून लेना है। इससे क्या है, हमारी खिचड़ी बहुत ही टेस्टी बनेगी। मेरे बच्चों को भी खूब पसंद आती है, आप भी इसे ज़रूर ट्राई करें। लगभग आजकल जो बच्चे हैं सब मैगी, पास्ता ऐसी चीज़ें खाकर खुश होते हैं, पर आप इस तरह की हेल्दी चीज़ें उनको खिलाएंगे ना, हेल्दी रेसिपीज़, तो उनकी हेल्थ के लिए भी अच्छी है और खाने में भी ये बहुत ही टेस्टी बनती है। तो अच्छे से ये मैंने जो भून लिए हैं दाल और Millets को, अब इसमें दो ग्लास के आसपास पानी हमें ऐड कर देना है। दो ढाई गिलास पानी ऐड कर देंगे, जिससे खिचड़ी बहुत ही अच्छी बनेगी। तो पानी ऐड करने के बाद हमें लिड लगा देनी है प्रेशर कुकर की और इसे कुक करना है। तो कुक करने के लिए आप क्या करें, दो विसल तो इसे फुल फ्लेम पर दिलवा लें और उसके बाद लो फ्लेम पर इसे लगभग 10 मिनट तक अच्छे से कुक होने दें, जिससे खिचड़ी बहुत ही टेस्टी बनेगी। तो फ्रेंड्स यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने फुल फ्लेम पर इसे दो विसल दिलवा दी थी, उसके बाद लो फ्लेम पर इसे 10 मिनट तक कुक किया। और 10 मिनट के बाद आप देखेंगे जब इसकी स्टीम निकल जाएगी ना, मैं आपको दिखाती हूँ खिचड़ी कैसे दिखाई देती है। तो फ्रेंड्स ये Recipe ना, Millets जो है हमारी हेल्थ के लिए बहुत ही अच्छे होते हैं। इसे ज़्यादा से ज़्यादा आप अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें और इसे अपने ब्रेकफास्ट में या फिर डिनर में आप इसे इंक्लूड कर सकते हैं। तो देखिए खिचड़ी हमारी बनकर तैयार है और इसके अंदर जो मटर, शिमला मिर्च, प्याज और सब टमाटर वगैरह हमने डाले हैं ना, वो बहुत ही अच्छा क्रंच देंगे। और आप इसे दही के साथ भी खा सकते हो और नींबू डालकर भी इसे इंजॉय कर सकते हो। तो अब मैं इसके ऊपर ऐड कर रही हूँ हरा धनिया, फ्रेश हरा धनिया जो मैंने चॉप करके रखा है वो इसमें डालकर इसे मिक्स कर लेंगे। और हमारी जो Millets की खिचड़ी है, barnyard Millet खिचड़ी बिल्कुल बनकर तैयार है। फ्रेंड्स इस वीडियो को लाइक करें और शेयर करें और अगर आप मेरे चैनल पर नए आए हैं then please like, share and subscribe to my YouTube channel Anju Dang Janweja's kitchen.